महें स्लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स ठाने में हुए भयानक एक्सिडेंट में एक ड्राइबर की घटना स्थल पर ही मौत हो गई है बताया जा रहा है कि दो कैंटेनर के बीच में जबरदस्त टक्कर हो गई थी हाथसा ठाने के घोल बंदर रोड पाटली पाड़ा है इलाके में शनिवार रात करीब सबाद दो बजे के आसपास में हुई है घोल बंदर रोड से दस टन कपड़ा गुजरात ले जाते समय दो कैंटेनर के बीच में ये जबरदस्त टक्कर हुई है तस्वीरों से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितना भयानक हाथसा था इस हाथसे के बाद एक ड्राइवर की घटना स्थल पर ही मौत हो गई मेरे तक ड्राइवर का नाम माजित खान 40 साल है जो गुजरात के भरतपुर का रहने वाला बताय जा रहा है हाथसे की वजह से यातायात पर भी काफी असर पड़ा काफी देर तक यातायात बाधित रहा मौके पर पहुँचे प्रसासनिक आमला फोरण शो को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और क्रेन की मदद से हाथसे का शिकार हुए कैंटेनर को हटाया गया उसके बाद दुबारा यातायात शुरू हुई